ECONOMICS VIRTUAL CLASSES में आप सभी का स्वागत है। अर्थशास्त्र में सांख्यिकी अध्याय पाँच से केंद्रीय प्रवृत्ति की माप के अंतर्गत आज हम बहुलक और तथा उसकी गणना प्रक्रिया के बारे में विस्तार से अध्ययन करेंगे। अब बहुलक बहुलक ज्ञात करने का तरीका, तो परिभाषा के अनुसार समंक माला में जो पद सबसे अधिक बार आता है अथवा जिसकी आवृत्ति अधिक होती है वही बहुलक कहलाता है। इसको भी एक उदाहरण से हम समझ सकते हैं। तो उदाहरण में फिर हमने वही संख्या रखी है सारी, और इसका जो सूत्र है इसको हम यहाँ से प्रदर्शित करें, z बराबर बहुलक। तो z हमारा बहुलक को प्रदर्शित करता है। तो उपयुक्त संख्याओं में तेरह संख्या सबसे अधिक बार प्रयुक्त हुई है, अतः यही संख्या बहुलक होगी। तो z हमारा क्या आएगा, थर्टीन आएगा, तेरह आएगा, क्योंकि आप यहाँ पे देखिए तेरह संख्या एक बार, दो, तीन और चार, तो हमारी जो तेरह संख्या है चार बार आई है। तो परिभाषा के अनुसार जो समंक माला में जो पद सबसे अधिक बार आता है वही बहुलक कहलाता है। इसके बाद जो हमारी है अगला माध्य वो है परास, जिसको हम विस्तार भी बोलते हैं। तो इसको निकालने का तरीका है, पहले हम इसकी परिभाषा जानते हैं। तो परिभाषा किसी भी समंक माला के सबसे बड़े और सबसे छोटे मूल्य के अंतर को विस्तार या परास कहते हैं। इस श्रेणी में अधिकतम तथा न्यूनतम मूल्य को ज्ञात किया जाता है। तो उदाहरण से हम इसको समझ सकते हैं। आर को हम परास या विस्तार कहेंगे। तो उपयुक्त संख्या में अधिकतम मूल्य, अधिकतम मूल्य हमारा कितना है, इक्कीस। यहाँ पे आप देख रहे हैं सबसे अधिकतम मूल्य इक्कीस है और न्यूनतम मूल्य हमारा है तेरह, जो आप देख रहे हैं यहाँ पे ये तेरह है। तो इसका जो सूत्र है आर बराबर L minus S, L का मतलब हो गया लार्ज, एस का मतलब हो गया स्मॉल। तो आर बराबर लार्ज हमारी संख्या इक्कीस है और स्मॉल हमारी थर्टीन है। तो इक्कीस को हम तेरह से माइनस करेंगे तो हमारा जो संख्या है वो आठ आएगा और यही परास या विस्तार संख्या कहलाएगा। तो इस प्रकार आपने देखा समांतर माध्य, मध्यका, बहुलक और विस्तार को ज्ञात करने का ये हमारा सरल तरीका है।
अर्थशास्त्र विषय को और अच्छे से समझने के लिए आप मेरे YouTube चैनल को दिए हुए लिंक पर सब्सक्राइब कर सकते हैं। इसके साथ मेरे YouTube चैनल को आप मोबाइल से भी सब्सक्राइब कर सकते हैं।